हेलो और वेलकम टु टेली एक्सप्रेस वर्ल दोस्तों इंटनाइडल सीजन थौटीन की लेटिस्ट प्रोमो से इस वक्त की सबसे बड़ी न्यूज आ रही है इतनी बड़ी न्यूज जिसे सुनकर आप लोगों की आखों से भी आसू लगातार बहने लगेंगे जी हाँ दोस्तों दिल थाम कर सुनिये रिशी सिंग की जिन्दगी का दर्दनाक सच एक ऐसा सच जिसे सुनकर जिसे सुनकर बिदिपता ने तो रिशी की मा को गले ही लगा लिया और गले लगा कर दोनों फूट फूट कर रोने लगी ऐसा क्या सच है रिशी की जिंदगी का बताएंगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से लेकिन उससे पहले चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाना अब बिल्कुल ना भूले वेल दोस्तो रिशी सिंग की परफॉर्मेंस देखने रिशी के माता पिता दोनों ही आए है ऐसे में रिशी सिंग ने जब दिप्ता के साथ स्टेज पर परफॉर्मेंस दी तो उसके तुरंट बात उसने ये सच्चाई बताई कि जब वो थिएटर राउंड करके अपने घर वापिस गया अयोध्या पहुँचा तब उसे अपनी जिंदगी का वो सच पता चला जो शायद एक बेटा कभी नहीं सुनना चाता होगा वो सच था कि वो अपने माता पिता का सगा बेटा है ही नहीं वो अपने माता पिता का गोद लिया हुआ बेटा है उसकी मा कभी भी जिन्दगी में एक बच्चे को जनम नहीं दे सकती थी इसलिए उन्हें रिशी को गोद लिया था तब रिशी ने जब ये सच्चाई बताई तब विदिपता स्टेज पर खड़ी खड़ी उतना रोन नहीं रही थी जिसके पीछे की बड़ी सच्चाई ये है कि रिशी ने थियेटर राउंड के तुरंद बाद ही जब वहां से वापिस आया तब तूटे हुए रिशी को ये सच्चाई सब को पता चली तो कोई भी खुद को नहीं रोक पाया ऐसे में बिदिपता रिशी की मा के पास गई उन्हें गले लगाया और उन्हें होसला दिया और ये कहा कि आप ही उनकी असली मा है देव की ना सही आप उसकी यशोदा है उस कानहा की जवाच पूरे हिं दुस्तान के दिलों पर राज कर रहा है वैल आप लोग क्या कहेंगे रिशी के लिए और बिदिपता के लिए हमें कॉमेंट्स में जरूर बताएं मीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें